हाई फ्रेंड आप मेरे लेटेस्ट अप्डेट्स अपने मेल में पाने के लिए youtube.com slash indie techtudes type करके हाँ subscribe button प्रेस करिए अगर आप subscribe button प्रेस करोगे तो हर दिन में जो कुछ भी लेटेस्ट अप्डेट्स लाता रहता हो ना वो सीधा आपके मेल पर आ जाएंगे friends c language में आज के इस वीडियो में हम लोग scanf के बारे में सीखेंगे ठीके तो हम लोग printf के बारे में सीखा था था ना printf जो है उसको हम लोग input function कहते है जैसे दीखिए अब मैं यहाँ से इन सब को हटा देता हूँ i value और j लगाता हूँ ठीके और यह सब text हटा देता हूँ यहां से ठीके यह सब निकाल देता हूँ निकालने के बाद दीखिए यहां मैं एक step लगाता हूँ printf invert commas में enter any two numbers ठीके enter any two numbers दीखिए जो कुछ भी आप inverted commas में देता हो न वो c language में इसी तरह print होगा यानि आप उस पर गलत भी लिखते हो तो वो ही print होगा उससे कुछ फरक नहीं परता आप यह जो words है na keywords main clrscr इसको हम लोग without spelling mistake लिखना चाहिए ठीके तो देखे मैं यहां scanf लिखता हूँ और invert commas में percentage d, percentage d, invert commas close, ampersand i, ampersand j, इसको ampersand पहरते है and है उसको हम लोग ampersand कहते है ठीके तो देने के बाद देखे यहां मैं इसको print करवाता हूँ printf percentage d, k, k ठीके तो देखे इस program का मकसद यह है कि हम लोग पिछले lesson में i value दिये थे ठीके i को 2 या 3 दे चुके थे, j को कुछ value दिये थे न अब देखे अब यहां मैं कुछ value दिया हूँ नहीं दिया न देखे फिर मैं यहां cake को diplex j कर रहा हूँ तो मुझको answer क्या आना चाहिए देखे कुछ भी नहीं आना हैगा answer क्योंकि देखे मैं इसको value ही नहीं दिया तो value कहां देते है देखे उसके लिए मैं यहां scanf का इस्तेमाल किया है ठीके scanf का इस्तेमाल करके आप run time पर numbers दे सकते हो जैसे देखे अब मैं यहां control if name प्रिस करते ही मुझको यह message आ जाएगा क्या enter any two numbers तब जाकर मुझको दो number देना होगा ठीके मैं कितने number पुछ रहा हूँ यहां दो number ना इसलिए मैं यहां 2 percentage d लगाया हूँ अगर मुझको 3 number देना है तो मैं यहां 3 percentage d लगाता और यहां ampersand x कामा, ampersand i कामा, ampersand j कामा, ampersand k कुछ इस तरह ले देता है ठीके तो इस तरह आप run time में number दे सकते हो, अगर देखिए आप यहां i colt 2, j colt 3, इस तरह यहां पर ही इसको number assign करते हैं तो इसको हम लोग compile time कहते हैं ठीके अगर आप black screen आ रहा है ना, control if and press करने के बाद, ठीके यहां control if and press करने के बाद इसको हम लोग run time कहते हैं, run time पे numbers देने के लिए हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, scanf का इस्तेमाल करते हैं, ठीके इसे advantage क्या है देखिए अगर आप मैं यहां i colt 2, j colt 3 देता और control if and press करता तो जितनी बार मैं control if and press करता उतनी बार मुझको answer 2 plus 3 ही आता पर यहां क्या हो रहा है, मुझको हर बार control if and press करने के जितनी बार मैं press करता हूँ, उतनी बार मुझको enter any two numbers पुछ रहा है, मैं यहां अपने मर्जी के जो number चाहिए, वो number दे के उसका total कर सकता हूँ ठीके, तो बार-बार मुझको यहां program में आकर change करने की जरुरत नहीं पड़ती है, मुझको यहां choice होता है run type पर, जो number मैं देता हूँ, उसका result निकाल कर देता है, ठीके, अगर आप देखिए 3 numbers लगाते हो, जैसे percentage d देता हूँ, और यहां देखिए, कामा देकर ampersand यह दे देना हो चाहिए, ठीके, अगर आप यहां variable is a का इस्तेमाल करना हो, तो यहां आपको पहले यहां declare करना होगा, ठीके, देने के बाद देखिए, control F and press करिए, आपको enter any two numbers पुछ रहा है, मैं दे रहा हूँ, four, five, six, ठीके, तो आपको लगता होगा कि, मैंने तो यहां two numbers दिय दे रहा है, और वहां जाकर three numbers दे रहा हूँ, यह कैसे हो रहा है, देखिए, इससे कुछ फरक नहीं पड़ता, यह जो print हो रहा है ना, उससे कुछ फरक नहीं पड़ता, अगर आप यहां चाहते हो, तो enter any three numbers भी दे सकते हो, ठीके, देने के बाद देखिए, मैं इसको एक ब और यहां देखिए, five, six, seven, five, तो देखिए, इन तीनों का, तीन numbers का total आ रहा है, ठीके, तो इस तरह आप आसानी से scanf का इस्तमाल करके run time पे total कर सकते हो, तो friends अगर आपको मेरा video पसंद आ है, तो like button प्रेस करिए, facebook के जरीए, twitter के जरीए, google place के जरीए, इस video को share करिए, subscribe button प